नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक बताने जा रहा हूं जिसने आप धमाकेदार Stock Split अनाउंस किया है टू इस टू फोर के रेशियो से। एंड दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इसी स्टॉक की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बात करेंगे इसके फंडामेंटल्स की, फाइनेंशियल्स की, शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, एंड साथ ही साथ मैं बताऊंगा इसी Stock Split को देने की एक्स डेट और Record Date क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इसी स्टॉक के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन सा है फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक जिसने आप धमाकेदार Stock Split अनाउंस किया टू इस टू फोर के रेशियो से। दोस्तों इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इसके कुछ और डिटेल्स के बारे में बता देता हूं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं स्टॉक के पास्ट रिटर्न्स की। तो पास्ट वन ईयर के अंदर में स्टॉक ने 8.76% के रिटर्न्स दिए हैं, जो कि एक साल के हिसाब से मैं कहूं थोड़े से डिसेंट से कम है, लेकिन रिटर्न्स ठीक ठाक हैं। एंड वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के करंट प्राइस की, तो करंटली सेवन हंड्रेड सिक्सटी फाइव रुपीज़ के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। एंड वहीं अगर हम बात करें इसके फिफ्टी टू वीक लो की, तो वो सिक्स हंड्रेड थर्टी टू रुपीज़ का है। एंड जो फिफ्टी टू वीक हाई है वो वन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का है। तो स्टॉक का जो करंट प्राइस है करंटली अपने 52 वीक लो की तरफ में मूव कर रहा है, जो कि हमें बताता है कि ये जो स्टॉक है अभी एक डाउनवर्ड ट्रेंड के अंदर में मूव कर रहा है। आइए अब बात कर लेते हैं इस कंपनी के कुछ फंडामेंटल्स की। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे मार्केट कैपिटलाइजेशन की। तो इस कंपनी की जो मार्केट कैप है वो 7,212 करोड़ की है। इसका पीई रेशियो 11.29 का है, पीबी रेशियो 4.76 का है, इंडस्ट्री पीई 14.32 का है, डेट टू इक्विटी रेशियो काफी ज्यादा अच्छा है, सिर्फ 0.02 का है, आरओई रिटर्न ऑन इक्विटी काफी ज्यादा अमेजिंग है, 51.41% की है। ईपीएस की बात करें तो 67.93 का, डिविडेंड यील्ड यहाँ पे 2.35% का है। इस स्टॉक की जो यहाँ पे बुक वैल्यू है वो 173.64 रुपीस की है एंड जो फेस वैल्यू है वो यहाँ पे 4 रुपीस की है। तो कंपनी के फंडामेंटल्स तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। आइए बात कर लेते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे रेवेन्यू की 2018 से लेकर 2022 तक के डेटा की। तो 2018 में रेवेन्यू था 3104 करोड़ का, वहीं 2019 में बढ़ के 3194 करोड़ पे आया, बट 2020 के अंदर एक करेक्ट होकर 2724 करोड़ पे आ गया था। बट 2020 के बाद से लगातार बढ़ता जा रहा है एंड करंट ईयर 2022 के अंदर में 5032 करोड़ पे आ चुका है। अब आइए बात कर लेते हैं प्रॉफिट की। तो 2018 में प्रॉफिट 116 करोड़ का था, वहीं 2019 में कम होकर 49 करोड़ पे आ गया था, बट 2019 के बाद से लगातार बढ़ता जा रहा है एंड करंट ईयर 2022 के अंदर में 663 करोड़ पे आ गया है। नेटवर्थ की बात करें तो आप देख सकते हैं कंपनी की जो नेटवर्थ 2018 में थी वो 646 करोड़ की थी एंड 2019 में हल्की सी कम होकर 642 करोड़ पे आई एंड 2019 के बाद से लगातार बढ़ती जा रही है एंड करंट ईयर 2022 के अंदर में 1516 करोड़ पे आ चुकी है। तो ऑल ओवर फाइनेंशियल्स की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे फाइनेंशियल्स भी। आइए अब बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे सितंबर 2020 के पैटर्न्स की, देन उसे हम कंपेयर करेंगे सितंबर 2022 से। तो सितंबर 2021 के अंदर में प्रमोटर्स के पास यहाँ पे 63.96% का स्टेक था कंपनी में, रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 31.99% का, म्यूचुअल फंड हाउसेस के पास 2.13% का, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास में 1.89% का एंड अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास में 0.03% का। आइए अब इसे कंपेयर कर लेते हैं सितंबर 2022 से। तो जो प्रमोटर्स की करंट होल्डिंग है वो 64.14% पे आ चुकी है। अप्रॉक्सीमेटली प्रमोटर्स ने यहाँ पे 0.20% की परचेजिंग करी है। वहीं अगर हम बात करें यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स की तो इनकी होल्डिंग 31.44% पे आ चुकी है। अप्रॉक्सीमेटली 0.5% की सेलिंग करी है रिटेल इन्वेस्टर्स ने। म्यूचुअल फंड हाउसेस की होल्डिंग 2.23% पे आ चुकी है, अप्रॉक्सीमेटली 0.1% की परचेजिंग करी है इन्होंने। एंड फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो इनका स्टेक 2.18% पे आ चुका है, तो लगभग लगभग 0.3% की परचेजिंग करी है फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने। अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस यहाँ पे 0.02% की सेलिंग करी है एंड इनका करंट स्टेक यहाँ पे 0.01% पे आ चुका है। तो all over share holding patterns की बात करें तो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, बिकॉज सारे जो भी ट्रांजैक्शंस हुए हैं काफी ज्यादा हेल्दी हुए हैं। आइए अब बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है Supreme Petrochem Limited and company का जो एनएसई कोड है वो है S P L P E T R O. And वहीं अगर हम बात करें कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की तो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर में देख सकते हो कंपनी ने यहाँ पे Stock Split अनाउंस किया टू इस टू फोर के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स होंगे तो वो यहाँ पे चार स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। मतलब अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो वो यहाँ पे दो स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस Stock Split को देने की जो एक्स डेट होने वाली है फिफ्थ जनवरी 2023 की होने वाली है एंड वहीं जो Record Date है वो होने वाली है सिक्स जनवरी 2023 की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेज करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Stock Split का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि फिफ्थ ऑफ जनवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज फिनो मीडिया के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल देन बाय।